जहें साथियों बहुत बहुत शागत है आपका अपने ही चैनल एनाएस ओनलाइन हब में तो दोस्तों यहाँ पर एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ रही है यूपी एनाएस डिलेट को लेकर और आप लोग का बहुत सारा कॉमेंट आ रहा था कि सर यूपी एनाएस डिलेट को लेकर जो है कोई अपडेट नहीं आ रहा है तो दोस्तों जो अपडेट महत्पून अपडेट होता है मैं अपडेट कर देता हूँ तो दोस्तों यहाँ पर एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ रही है जो लखनाव बेंच में सोलो 132 जो केस था वो दोस्तों यहाँ पर एक अपडेट निकल के आ रही है यह नंबर जो है 23 नंबर पर था और यह केस जो है आज एक नंबर पर बहस जोरदार बहस हुई है क्या बहस हुई है आए इसमें देखते हैं और यह देख लिजे दोस्तों यह केस नंबर था 23 नंबर पर चर रहा था तो यह फाइनली जो दोस्तों यह एक नंबर पर चर रहा और यह फैसला आने की यहाँ पर आज पूरी शंभावना थी लेकिन दोस्तों यहाँ पर क्या कुछ अपडेट आ रहा है आप देख लिजे यहाँ पर कि जैसा कि दोस्तों आपको लोग को ग्यात होगा कि आज केस 1632 की सुनवाई थी बहुत लंबी बहस चली और आपने देखा कि आज की बहस का परिनाम सकारात्मक रहा जे भोलेना सरकारी वकिल ने दो मेहने का वक्त मांगा है क्यूंकि निवाली में संसोधन बहुत से प्रोसेस से गुजरता है इसलिए दो मेहने ज्यादा समय नहीं है क्यूंकि दोस्तों आप लोगों ने देखा जो बिहार के सिचक ने किस तरह मायनता अपना ली है आगे इसमें कहा जा रहा है कि इसलिए दो मेहने ज्यादा नहीं होते और अभी ना टेट और ना भरती आने वाली है अगर दो मेहने में कोई प्रोसेस नहीं किया तो हम content of court लगा देंगे हमारे दुआरा किया गया केस कितना positive result लाया है यह समय रहते हमने केस के आगर टेट का इंतिजार करते तो क्या होता यह सोच कर हिर्दय में भय प्राप्त हो जाता और इहां पर दोस्तों अब 99% सरकार दो मेहने में नेवाली में संसोधन कर देगी धनवाद बागी का order upload होने पर आप लोग को दिया जागा तो दोस्तों एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है यूपी अनाज टेलेट से च्छकों के लिए और जो भी अपडेट आगा दोस्तों आप लोग को दिया जागा जैसे ओडर अपलोड होता है आज की बहास को लेकर सारा अपडेट जो है दिया जागा तो इस वीडियो को दोस्तों हो सकते आपने दोस्तों तक सेर कीजिए और आप लोग का दोस्तों माहिनता मिलना आता है क्योंकि अनाज डिलेट जो है पूरे इंडिया में जो है के लिए लेटर जारी हो जुका है तो आप लोग घबराएं नहीं जो भी इस डिलेटी टीचर है यूपी के घबराएं ने आप लोग को भी माहिनता मिलेगा आपको लगता है कि हमने दो साल जो महनत किया है दो साल जो हमने टाइम बेस्ट किया है तो दोस्तों आपको जो है डट के मुकाबला करना है जिस तरह बिहार में सिच्छकों ने डट के मु कॉमेंट करना है कि हम लोग जरूर जितेंगे